लोग कहते हैं कि सुबह का समय पढ़ने के लिए सबसे अच्छा होता है पर हकीकत तो ये है कि हर वक्त सुबह हो या शाम अगर मन में लगन हो तो कभी भी पढ़ा जा सकता है जो आदमी मन के साथ जीता है वो कमजोर होता है और जो संकल्प के साथ जीता है वह बलवान होता है ये मन आवारा होता है पढ़ने बैठोगे तो टेबल पर रखी हुई दस चीजों की तरफ मन आपका ध्यान भटकाएगा मोबाइल कभी खुद नहीं कहता के मुझे चलाओ आपका मन कहता है के मोबाइल चलाओ इसलिए अगर अपने आवारा मन को कंट्रोल करना है तो मेरी इस बात को ध्यान से सुनिएगा आपके बड़े काम आईगी छोटे छोटे संकल्प लेना सीखो सोचो के आज मैं एक गंटे मोबाइल को हाथ नहीं लगाऊंगा जब पढ़ने बैठो तो एक छोटा सा संकल्प लो के 15 मिनिट तक अपनी नजर किताब से नहीं हटाऊंगा चाहे कोछ हो जाए धीरे धीरे ऐसे कामों की प्रैटिस करो जब आप इन छोटे छोटे संकल्पों को पूरा कर पाओगे तब आपका आत्म विश्वास बढ़ेगा आपको यकीन हो जाएगा कि जब मैं ये काम कर सकता हूँ तो मैं दुनिया का कोई भी काम कर सकता हूँ और आपकी ये सोच आपके मन की आवारा गर्दी को खत्म कर देगी कब तक उन चीज़ों को अपनी जिंदगी से हटाते रहोगे जो आपका ध्यान भटकाती है बहतर तो ये है कि अपने मन को इतना मजबूत बनाओ कि कोई चीज तुमारा ध्यान भटका ही न पाए वो कहते हैं ना सड़क से कंकर हटाने की जगे पैरों में जूता पहन लेना ज्यादा बहतर होता है किसी ने क्या खूब कहा है मौत तो सबको आती है पर जीना हर किसी को नहीं आता देखो अभी तुमारे पास मौका है अपनी लाइब बनाने का और ये मौका आने वाले समय में तुम्हारे पास नहीं रहेगा और अगर तुमको अभी भी पढ़ाई बोरिंग लगती है तो इसका मतलब ये है कि तुमको आज तक पता ही नहीं चल पाया कि तुम पढ़ क्यों रहे हो पढ़ाई बोरिंग होती है सच बात है बिल्कुल बोरिंग होती है इसमें कोई मजा नहीं, कोई entertainment नहीं, कुछ भी नहीं लेकिन सोना भी तो boring होता है इसमें कौन सा entertainment, कौन सा मजा होता है खाना खाना भी boring होता है लेकिन जब नीद आती है, तो सोना पड़ता है भूख लगती है, तो खाना पड़ता है तब entertainment और मजा ये सारी बाते माइने नहीं रखते क्योंकि इनकी जरूरत नहीं है जरूरत है तो सोने की, जरूरत है तो खाने की, ठीक वैसे ही पढ़ाई जरूरी है माइने नहीं रखता ये boring है या मज़ेदार है, ये जरूरी है क्योंकि अगर तुमने अभी अपना भविष्य बना लिया, तो शायद तुम आगे अपने मन के काम कर पाओगे लेकिन अगर मजे के चक्कर में, बोरियत के चकर में अभी तुमने कुछ नहीं किया तो जिन्दगी पर तुम्हें वो काम करने पड़ेंगे, जो तुम्हारे मन के नहीं होंगे किसी ऐसे आदमी के नीचे काम करना पड़ेगा, जिसे तुम पसंद नहीं करते हो उसकी डाट खानी पड़ेगी, शायद उसका नौकर भी बनना पड़े तब कैसा लगेगा जरा सोचो, कैसा लगेगा जब तुम्हारे आत्मसम्मान को कोई अपने जूतों से रोन देगा कैसा लगेगा जब तुम्हारे बच्चे के पास खेलने के लिए अच्छे खेलोने नहीं होंगे कैसा लगेगा जब लोग तुम्हें और तुमारे परिवार को इज़त नहीं देंगे तो दोस्त या तो भविश्य में दो कौणी की जिन्दगी जी लेना या सोच समझ कर अपनी जिन्दगी का अभी सही फैसला कर लेना हो सकता है ये सारी बाते आपको बुरी लग जाएं लेकिं मीठी बाते करना मेरा काम नहीं अगर मेरी कड़वी बात से आपकी जिन्दगी सही रास्ते पर आ जाती है तो इससे अच्छी कोई बात नहीं होगी वक्त है समझ जाओ नहीं तो आने वाला वक्त समझा ही देगा